मंगलो नमस्कार। मैं सभी माता पिताओं से, बड़े बुजुर्गों से एक बात कहना चाहता हूँ। आप सभी समझदार हैं, जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ कोई बहुत नई नहीं है, लेकिन विशेष है। भाई आप अपने बच्चों के आगे कितना झुकोगे ये तो बताइए, कोई सीमा भी होगी। तो कोई बात नहीं, बच्चे तो आपके रहेंगे, कोई मेरे या आपके आपके भाई के या किसी के नहीं कहूँगे। वो जो ओरिजिनल आपके पेट से पैदा हुए बच्चे कहने करता है, आपकी खून संतान वो आपकी रहेगी। औरों के तो रिश्ते बनेंगे, कोई भतीजा किसी का लगेगा, किसी का भतीजी भांजी ऐसा ही लगेंगे। लेकिन तो फिर भविष्य में आप अपनी व्यथा को, वृथा को ना कहिए, व्यथित ना होइए। देसी भाषा में कहते हैं, राजस्थान भाषा में रांडी रोना मत रोइए। किस लिए रोना भाई? क्या करें जी, ममता में करना पड़ता है, बच्चे मानते नहीं, फिर रूठ जाता है, कई दिन चला जाता है, आता नहीं है, खाना नहीं खाता, या गुस्सा आता है, चिड़चिड़ा जितनी जो भी कुछ हो भाई। एक ही तो बच्चा है जी, बताइए एक ही क्या कहते हैं। अब एक हो चाहे दो हो, ठीक है ना, चाहे वो लड़का हो चाहे कोई भी हो, सवाल इस बात का आप इतना झुक झुक जैसा वो बोले वैसा कर रहे हो। अरे कुछ आपकी भी तो कुछ होगी, कुछ कहना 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 जमीर होगी, मैं जमीर सब बोलूँगा, कुछ आपकी भी तो कुछ खुददारी, कुछ गरिमा, कुछ स्वाभिमान होगा। जो सब समझना चाहे मैंने बोल दिया जितने आते थे, कैसे पार पड़ेगी जी। बच्चा अपने मन की कर रहा है और मन में भी हर चीज़ में अपनी टांग अड़ा के खड़ा हो गया, अपनी जिद पकड़े खड़ा हो गया, और फिर बाद में जो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, जो आपको उसके परिणाम मिलेंगे, भयंकर परिणाम मिलेंगे, आपके घर के अंदर एक अजीब से कहते विद्वेष पैदा होकर अजीब सा विध्वंस टाइप का होने लगेगा। तब आप रोएंगे, लेकिन तब भी इसी तरह करते चलेंगे। तो मैंने इतनी देर जो आपको भूमिका बता के बोली, इसका केवल एक ही तरीका है, रिमोट आपके हाथ में होना चाहिए। उदाहरण के लिए बच्चे ने कह दिया मैं तो इससे शादी करूंगा, <clears throat> ठीक, चलो आपने उसमें समझौता कर लिया, वहाँ तक तो कोई बात नहीं। लेकिन अब वो शादी के अंदर भी ये कहता है नहीं मेरे हिसाब से होनी चाहिए, आपको इतना सब कुछ लगाना, इतना ये करना, वो करना, यहाँ नहीं करना, वहाँ करना, उस हिसाब से करना, तो फिर आप हो क्या? आप खुद सोचो ना, कहीं आप अपनी भी तो गरिमा रखिए। कहो देख बेटा तेरी बात मान ली ना मैंने, अब केवल इतना, अब हमारे हिसाब से शादी होगी, हम चाहे छोटे में करें, सूक्ष्म में करें, बड़े में करें, वो हमारे को देखना बस। तुम बीच में टांग नहीं अगर तुम्हें अगर इस चीज़ के अंदर अगर टांग अड़ानी है तो अपनी जाके शादी कर लो, हमारी तरफ से पूरी छूट है, अपना आके हमसे आशीर्वाद ले लो, बस कहानी खत्म, that's all. हम ना आएंगे ना जाएंगे कहीं पर। ये होना चाहिए।
ना कि उसके आप अपनी खुशी से कुछ करो करो, लेकिन उसके दबाव में आके या उसका मन रखने के लिए कोई बार जरूरी नहीं कि आप उसको बोलो, ठीक है ना। तो इससे बड़ी जलालत और कुछ हो नहीं सकती, क्योंकि इसलिए बोल रहा हूँ कि आगे चल के वही बच्चे आपको दुखी करेंगे, वो जगह जगह अपना दबाव बनाएंगे, टाइम टू टाइम, रोज़ थोड़ी बनाया जाता है, मौके पर, जबकि उनके मुद्दे की बात होगी जिसमें उनका इंटरेस्ट पूरा होगा, उनकी रुचि, उनका क्या कहते हैं पूरा वो रहेगा मन, उसमें आप पे दबाव बना दिया जाएगा और आप असहाय व्यक्ति की तरह लगे रहोगे। <clears throat> तो इसीलिए पहले से ही इस चीज़ का ध्यान करके चलिए, अपनी गरिमा कहीं से भी नहीं घटानी चाहिए, अपना स्वाभिमान पूरा रखना चाहिए, ठीक है ना। बस आपने इतना झुके समय को देखते हुए, देश काल परिस्थिति के हिसाब से, कि उसके मन की, चाहे वो बेटा हो चाहे बेटी हो, उसकी स्वीकार को मतलब कहते हैं ना, उसको आपने एक्सेप्ट कर लिया, स्वीकार कर लिया, बस उस बात को, भाई तुम्हारी पसंद की। भाई आपका कहना था मेरे को, हमारे को अपने हिसाब से चलना है, तुम अपने हिसाब से ना चलो, लेकिन उसने नहीं माना, कोई नहीं, इतनी आपकी दरिया दिली यही बहुत है, इससे ज़्यादा नहीं। मंगल कामना, नमस्कार। थोड़े को ज़्यादा समझिए ताकि भविष्य आपको, भविष्य में आपकी आंखें डबडबाई ना रहें, अकेले में आंसू ना ढलकें, ठीक है ना, मन तड़प तड़प के कोई बीमारी का रूप ना ले ले शरीर में कोई भी, ठीक है। इसीलिए बाद में फिर घर में दो फांक हो और कुछ हो, विध्वंस हो, मतलब वही कलह कलेश इस बचने के लिए आपका कंट्रोल, रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में होना चाहिए, जो भी घर का मुखिया है।